MaatriSadhak Kalipriya की तरफ से आप सबको नमन, ओम काली। तो आज मैं आ गई हूँ और एक नई वीडियो के साथ। वीडियो का नाम है मुद्रा के साथ मेरा क्या अनुभव रहा है, ठीक है। तो वीडियो शुरू करूँ। सबसे पहले आप सबसे निवेदन है कि अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हो, ज्ञानवर्धक लगते हो, उपयोगी लगते हो, तो आप लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। देवी की सब पे असीम कृपा रहे। ओम काली। तो चलिए शुरू करते हैं। मैंने मुद्रा, चक्र और नाड़ी, इस पे एक वीडियो बना रखा है, आप चाहे तो पहले वो देख सकते हैं। उस पे मैंने काफ़ी डिटेल में बताया है कि मुद्रा क्या होता है और उसका हमारे पे क्या, क्या प्रभाव रहता है हमारी नाड़ियों पे और हमारे चक्र पे, ठीक है। तो ये जो वीडियो है मैं भी बनाऊंगी, वो है कि मेरा पर्सनल क्या अनुभव रहा है, ठीक है, मुद्रा के साथ। एक चीज़ मैं बता दूं, मेरे <clears throat> YouTube channel में कोई आपको झूठी फूसी कहानियाँ, बेताल देखना, भूत देखना, प्रेत देखना, चुड़ैल देखना, उस टाइप का आपको नहीं मिलेगा। काफ़ी साइंटिफिक लॉजिकल चीज़ें आपको मिलेंगी, ठीक है, जो सुन के भी लगे कि हाँ ये पॉसिबल है, हाँ ये हो सकता है और ये अटेनेबल है, ठीक है। भूत पिशाच की कहानियाँ आपको कहीं और मिलेंगी, वहाँ देखिए, वहाँ देखिएगा। तो चलिए मैं शुरू करती हूँ कि मुद्रा से मेरे क्या अनुभव रहे हैं। देखिए, मुद्रा तो ऐसे बहुत सारे मुद्रा हैं, ठीक, तो मैं बस एक ही मुद्रा करती हूँ और अनफॉर्चुनेटली मैं आपको नहीं बता पाऊँगी, यूट्यूब में मैं नहीं बता पाऊँगी कि मैं क्या मुद्रा करती हूँ, वो थोड़ा गुप्त है, वो मुझे गुरु से मिला है और मैं नहीं, नहीं बता सकती ऐसे ओपनली। लेकिन मुझे बस मुद्रा का अनुभव बताना है कि मुझे क्या अनुभव मिले हैं, ठीक है, और आप भी कैसे अनुभव ले सकते हैं। आप कोई भी मुद्रा ले सकते हैं, ठीक है। आप नेट में भी सर्च कर सकते हैं, बहुत तरह की मुद्राएं होती हैं, तो देखिएगा आपको जो अट्रैक्ट करता है आप उस हिसाब से मुद्रा का चुनाव करके आप वो प्रैक्टिस कर सकते हैं। तो मैं आपको बताती हूँ कि मेरे साथ क्या हुआ। मुझे मुद्रा मिला था, तो उस मुद्रा का मैंने प्रैक्टिस स्टार्ट किया था, ठीक है। जैसे मैं पूजा करने के लिए बैठती हूँ, साधना करने के लिए बैठती हूँ, तो उस मुद्रा पे मैं करीब पंद्रह मिनट, दस पंद्रह मिनट में जाती हूँ, ठीक है। वो मुद्रा में अभ्यास करती हूँ। दिन में मेरा वही दस पंद्रह मिनट होता है। कभी-कभी होता है तो ध्यान करती हूँ, बीच में मन करता है तो बेड पे बैठे-बैठे भी मैं उस मुद्रा का अभ्यास कर लेती हूँ, ठीक है। तो मेरे को जो अनुभव मिला वो ये कि शुरू-शुरू में तो नहीं, करीब दो वीक या तीन वीक बीत गया या फिर एक महीना शायद हो गया, उसके बाद से मुझे अनुभव मिलना शुरू हुआ मुद्रा के साथ। जो पहला अनुभव मुझे मिला वो ये कि आ, हाथ के विभिन्न जगह पे मुझे दर्द होने लगा था, ठीक है। वो मुद्रा कुछ ऐसा कॉम्प्लिकेटेड नहीं था कि जिसमें दबाव पड़ेगा या फिर कुछ वैसा होगा जिससे मुझे दर्द हो, वैसा कुछ नहीं था, काफ़ी सरल मुद्रा है। लेकिन फिर भी ऐसा लग रहा था कुछ कुछ जगह पे ऐसा लग रहा है सुई भोंक रहा है या फिर दर्द कर रहा है, तो वो मेरे को हो रहा था। अभी भी कभी कभी होता है। ये पहला अनुभव मेरा। दूसरा अनुभव मुझे मिला था वो कि आ, मेरा जो हाथ है, मेरी उंगलियां, इवन की बैक वाला जो भी पार्ट है ना, वो गर्म हो जा रहा था, ठीक है। कभी कभी इतना ज़्यादा गर्म हो जा रहा था कि मेरे को मुद्रा बीच में छोड़ देना पड़ रहा था। ओवर टाइम क्या हुआ, वो जो ताप है, वो जो गर्माहट है, सिर्फ मेरे हाथ में ही नहीं, अब मेरे पूरे बॉडी में जाने लगा था। मतलब वो मुद्रा करके आ, मतलब दस मिनट भी मैं स्वेटर पहन के नहीं बैठ पाती थी। मतलब इतना ज़्यादा गर्माहट शरीर में मेरे आ जा रहा था, इतना ज़्यादा तप आ जा रहा था उस मुद्रा की वजह से। ये मैंने वेरीफाई भी किया था। ये कुछ दिन पहले की ही बात है, मैं मुद्रा प्रैक्टिस कर रही थी तो अचानक से वही दो से तीन मिनट के अंदर मेरा बॉडी पूरा गर्म हो गया, ठीक है। तो मुझे स्वेटर वेटर खोल के रख देना पड़ा था पूरा। फिर मैंने मैंने सोचा मुद्रा देखती हूँ, छोड़ देती हूँ, अब क्या होता है। मुद्रा मैंने छोड़ दिया, फिर एक मिनट के अंदर मैंने पहन लिया, ठीक है। तो फिर मैंने मुद्रा ट्राई किया, फिर वही हुआ, ठीक है। ऐसा हो रहा था, मैंने वेरीफाई किया था तो ऐसा लगा हाँ सही में मुद्रा की वजह से ही ये हो रहा है। अब मैं आपको बताती हूँ तीसरा तीसरा अनुभव जो मेरा रहा था वो ये कि आ, ऐसा लग रहा था जब पूरा जो हाथ है ना उसमें वाइब्रेशंस हो रहे हैं, यानी कि वो जो तरंग टाइप का है ना, ऊपर नीचे ऊपर नीचे, उस टाइप का फीलिंग मुझे हुआ था कि पूरे हाथ में, पीछे में भी हो रहा था, आगे मोस्टली आगे में झंझनाहट टाइप की, ठीक है। तो ये तीन अनुभव मेरे रहे हैं। और मुद्रा जागरण में, ठीक है, ये जो तीन अनुभव रहे हैं ना, ये तीनों मुद्रा जागरण के अनुभव हैं। तो कोई भी साधक जब मुद्रा प्रैक्टिस करता है तो मुद्रा जागरण के समय पे ये सब अनुभव होता है। इसका अर्थ यही हो रहा है कि अब जो आपका जो आप जो मुद्रा प्रैक्टिस कर रहे हैं ना, वो अब जागृत हो रहा है, ठीक है। अच्छा, ये जो जागरण जो मुद्रा का हो रहा है उसका आ, मतलब एकदम सटल लेवल पे, एकदम सूक्ष्म लेवल पे उसका अर्थ क्या है? मुद्रा जागरण का सूक्ष्म स्तर पे अर्थ यही है कि मुद्रा की जो चेतना है, ठीक है, मुद्रा का भी एक चेतना होता है। इवन कि जितने भी लिविंग या नॉन लिविंग एंटिटी है, जीवित या फिर नॉन जीवित, ठीक है, सब में ही प्राण रहते हैं, सब में ही चेतना रहती है। वैसे ही डिफरेंट फिंगर के जेस्चर, डिफरेंट जो मुद्रास हैं, उनमें भी एक प्राण रहता है। तो जब जागरण होता है ना मुद्रा का, इसका मतलब यही हुआ कि ये जो उस मुद्रा का जो प्राण है, उस मुद्रा का जो चेतना है वो एक्टिवेट हो गया है और वो चेतना ऑब्वियसली आपकी चेतना से ऊंचा है, ठीक है, आपकी चेतना को अब वो प्रभाव कर रहा है, प्रभाव में डाल रहा है, ठीक है, समझ में आ रही है। और उस चेतना का जो गुण है वो अभी आपके भीतर आने लगेगा। जैसे आकर्षण मुद्रा होता है, त्रैलोक्य आकर्षण मुद्रा, वो जब आप करने लग जाओगे, वो जब जागृत होने लग जाएगा तो वो मुद्रा का जो एनर्जी है, मुद्रा का जो एट्रीब्यूट है, वो आप में आने लगेगा, आपका आकर्षण खुद ब खुद बढ़ने लग जाएगा। मैं तो बोलूँगी जिन लोग को शादी का दिक्कत हो रहा है ना, शादी का ब्याह में दिक्कत हो रहा है, फिर लव मैरिज में या फिर लव अफेयर्स में दिक्कत हो रहा है, उनको त्रैलोक्य आकर्षण मुद्रा के साथ क्लीम मंत्र का जप करना चाहिए, ठीक है। देखिएगा बहुत बेनिफिशियल रहेगा। <laughs> मैंने खुद आजमाया हुआ है एट अ टाइम, तो बड़ा प्रभावकारी रहता है। लेकिन कोई भी मुद्रा एक्ट करे उसके लिए उसका जागरण बहुत ज़रूरी है। बिना जागरण किए, बिना उसका जागृत हुए मुद्रा काम नहीं करती। मंत्र के जैसे ही, जैसे मंत्र में मैक्सिमम मंत्र में बोला जाता है सवा लाख जप होना चाहिए, तब वो जाके जागृत होती है। वो भी गारंटी नहीं है, उसमें भी बहुत सारे वो फैक्टर्स रहते हैं। तो वो अप्रॉक्सीमेट बोला जाता है, उतना अगर ढंग से जप किया जाए चेतना के साथ, ठीक है, तो वो जागृत हो जाता है। वैसे ही मुद्रा के साथ भी होता है, किसी का थोड़ा जल्दी हो सकता है, किसी का लेट हो सकता है, या फिर किसी का ना भी हो, कोशिश तो करके देखना पड़ेगा, राइट। तो आज का वीडियो मैं यहीं समाप्त करती हूँ। आशा करती हूँ आप सबको अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगे तो आप लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब कर सकते हैं। देवी की सब पे असीम कृपा रहे। ओम काली।